ये लोग चाइनीज चश्मे से सब कुछ देखते हैं, इसलिए इनको सब कुछ हल्का नज़र आता है। अरे बलात्कार हो जाती है बेटियों के साथ, जिंदा जला दिया जाता है, विधायक क्या करते हैं किसी से छुपा नहीं है, उनके सांसद क्या करते हैं किसी से छुपा नहीं है। ठीक है, थोड़े देर के लिए धर्म की चाशनी चटा करके आप चुनाव जीत लेते हैं। ये समझते हैं कि कांग्रेस मुक्त भारत हो गई है। रोज रोज नाम क्यों लेते हैं? जिससे जो डरता है, जिससे जो घबराता है, उसी का बार बार लोग नाम लेता है। और वो नाम लेते हैं, सुबह उठते हैं तो कांग्रेस, सोते हैं तो कांग्रेस, डर लगता है कांग्रेस। क्या कर लिया कश्मीर में 370 हटा करके, क्या तब्दीलियां आ गई? रोज जो घटनाएं घटती थी वो घट ही रही है। ठीक है, आपने दो तीन लोगों को अपना एडजस्ट कर दिया, गवर्नर, लेफ्टिनेंट गवर्नर बना के, इससे ज़्यादा तो कुछ हुआ नहीं। होगा देश से एक से एक जिन भ्रष्टाचारियों को हमने निकाल के बाहर फेंक दिया, उसको भी वो अपने वॉशिंग मशीन में धो करके बताते हैं कि ये सबसे दुनिया के ईमानदार व्यक्ति हैं।
मोदी के आठ साल के कार्यकाल पूरा होने पर कांग्रेस ये कह रही है कि इन आठ सालों में पूरे देश में किरोसिन छिड़क दिया गया है। हर तरफ दंगा फसाद, हर तरफ इंसान इंसान से लड़ रहा है, यही सरकार की उपलब्धि है। mahangai चरम पर है, बेरोजगारी चरम पर है, डॉलर प्रधानमंत्री के आयु से ज़्यादा बड़ा हो गया है, लेकिन फिर भी कह रहे हैं अच्छे दिन चल रहा है। हमारे साथ कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष हैं राजेश ठाकुर जी। आठ साल की उपलब्धि का तो ऐसे आपने बखान किया जैसे शून्य हो वैल्यू, फिर भी आप कह रहे हैं कि महान है। बीजेपी का ये कहना है कि इटालियन चश्मा जिस दिन उतर जाएगा कांग्रेस की नज़र से, उस दिन देश अच्छा दिखने लगेगा। देश में अगर गरीब गुरबा के पास कोई बैठेगा तो उसको देश से प्यार होगा, वो अमीरों के साथ जो बैठेगा इसीलिए वो विदेश में जाकर ये कहेगा कि देश अब रहने लायक नहीं रहा।
देखिए, हम समझते हैं कि ये लोग चाइनीज चश्मे से सब कुछ देखते हैं, इसलिए इनको सब कुछ हल्का नज़र आता है। देश में जो हालात बने हुए हैं वो किसी से छुपी हुई नहीं है। किस तरह से लोग त्राहिमाम कर रहे हैं, रोड पे छिनतई की घटना बढ़ी है, लूट की घटना बढ़ी है, चोरी की घटना बढ़ी है। ये आर्थिक समान जो असमानता है उसके बढ़ने के कारण हुआ है।
बीजेपी कह रही है कि जहां कांग्रेस की सरकार है लॉ एंड ऑर्डर वो लोग कभी अच्छा से मेंटेन नहीं कर पाए, इसलिए फेल्योर है।
नहीं, देखिए, चूंकि भारतीय जनता पार्टी के शासनकाल में एफआईआर तक नहीं होते थे, तो निश्चित रूप से आंकड़ों को दिखाने के लिए इस तरह की बात करते हैं। अरे बलात्कार हो जाती है बेटियों के साथ, जिंदा जला दिया जाता है, विधायक क्या करते हैं किसी से छुपा नहीं है, उनके सांसद क्या करते हैं किसी से छुपा नहीं, मालिश से ले करके और बलात्कार तक की घटनाओं में संलिप्त हैं।
वो अगर इस तरह की बातें करते हैं तो पहले तो उन्हें चश्मा उतारने की ज़रूरत है और देखने की ज़रूरत है कि हमारे लोग क्या कर रहे हैं। और नफ़रत फैला करके आप mahangai और बेरोजगारी से ध्यान नहीं हटा सकते। थोड़ी देर के लिए खुशी मिल सकती है कि हमने इन तमाम चीज़ों पे काबू पा लिया है, विपक्ष से जो बयानबाजी में जीत ली है, लेकिन सच्चाई ये है धरातल पर सब लोग सारी बातों को देख रहे हैं। ठीक है, थोड़े देर के लिए धर्म की चाशनी चटा करके आप चुनाव जीत लेते हैं, लेकिन देश के हालत बद से बदतर होती जा रही है। इस चीज़ को प्रधानमंत्री जी और भारतीय जनता पार्टी के लोगों को समझना होगा।
बीजेपी कह रही है कि भारत जोड़ो, पचहत्तर साल अमृत वर्ष के हो गए, भारत जोड़ो का नारा दे रही है अब कांग्रेस। बोला इसका ज़रूरत नहीं है, अपना पार्टी को जोड़ ले। इस उम्र में भी कपिल सिब्बल अगर बाहर चले जा रहे हैं तो बोला वो बीजेपी की देन है। अगर लोग कांग्रेस का भरोसा नहीं कर रहे तो वो बोले बीजेपी की देन है। हमारा नारा था कांग्रेस मुक्त भारत का, और लोग उसको पूरा कर रहे हैं। अब आवश्यकता नहीं है कांग्रेस पार्टी के इस देश को, कह रहे कि इसीलिए हुई है।
जब कांग्रेस मुक्त भारत की बात करते हैं और जब ये समझते हैं कि कांग्रेस मुक्त भारत हो गई है, रोज रोज नाम क्यों लेते हैं? जिससे जो डरता है, जिससे जो घबराता है, उसी का बार बार लोग नाम लेता है। और वो नाम लेते हैं, सुबह उठते हैं तो कांग्रेस, सोते हैं तो कांग्रेस, डर लगता है कांग्रेस से। इसलिए लगातार इस तरह की बातें करके भारत जोड़ो, हमने कहा, आपके पेट में क्यों दर्द हो रहा है, आप परेशान क्यों हैं? आपको लग रहा है कि भारत को जो हमने तोड़ने का काम किया, शुरू किया था, उसको अब ये लोग जोड़ने का काम शुरू कर रहे हैं, तो ऐसे में हम एक्सपोज होंगे।
नहीं, वो तो बोला कश्मीर से कन्याकुमारी हमने एक किया, तीन सौ सत्तर हटा के, सैंतीस ए हटा के, नॉर्थ ईस्ट के लोगों को सम्मान दे के, आ, आ, भारत में आए लोगों को जो शरणार्थी थे अभी तक या घुसपैठिए कहते थे, उनको हम लोगों ने यहाँ की नागरिकता देने का फैसला किया। हम जोड़ रहे हैं भारत को, तो इन्होंने तोड़ा,
मतलब वो कह रहे हैं कि हम नागरिकता भी दे रहे हैं बाहर के लोगों को। हाँ तो हाँ, नहीं नहीं
सारे हिंदुओं को दे रहे हैं, बौद्ध क्रिश्चियन मुस्लिम को छोड़ के सभी को कह रहे हैं।
नहीं नहीं, वो करते रहें, वो जो करना है, देखिए जो उनका एजेंडा है वो करेंगे ही। पहले ये बताना चाहिए कि चीन कहाँ तक घुसा है, अपनी सरहदों में उन उनका कितना तक कब्जा हुआ है, ये भी बताना चाहिए। क्या कर लिया कश्मीर में तीन सौ सत्तर हटा करके, क्या तब्दीलियां आ गई, रोज जो घटनाएं घटती थी वो घट ही रही है। ठीक है, आपने दो तीन लोगों को अपना एडजस्ट कर दिया, गवर्नर लेफ्टिनेंट गवर्नर बना के, इससे ज़्यादा तो कुछ हुआ नहीं।
परिस्थितियां नहीं बदली।
नहीं बदली है, बिल्कुल नहीं बदली है। कौन कह रहा है बदली है? आप देख रहे हैं कश्मीरी पंडितों की हालत, सिर्फ सिनेमा दिखाने से नहीं होगा, हकीकत को भी देखना होगा।
बोला कांग्रेस वो भी सच्चा सिनेमा भी नहीं दिखाना चाहती है।
नहीं तो सिनेमा तो दिखा दिया, अब हकीकत भी दिखा दो जरा। सिनेमा में तो जानते हैं हकीकत नहीं होता, हकीकत और सिनेमा में अंतर होता है। सिनेमा दिखाने का काम किया, अब हकीकत दिखाने का काम करें कि कश्मीर में क्या हालात बने हुए हैं।
बीजेपी से आठ साल की उपलब्धि में अपना बता रही है कि पहले कितने एम्स की संख्या थी, आज लगभग पंद्रह एम्स है पूरे भारत में। पहले आई आईआईएम कितने थे, आज कितने हैं। पहले आईआईटी कितने थे, आज कितने हैं। बोला ये है, पहले रेलवे कितना डेवलप था, आज कितना है। कह रहे पहले रोड कितना बनता था औसतन पर डे, आज कितना है। बोला ये हमारी उपलब्धि है, इसको माने। इतने सारे लोगों को कोरोना काल में अनाज दिया, ये हमारी उपलब्धि है। सबके लिए घर दिया, ये उपलब्धि है। हर जगह तक बिजली पहुंचा दिया, ये है। कनेक्टिविटी पहुंचा दिया, ये सब उपलब्धि।
पांडे जी एक बात मैं बता दूं, संगत से गुण होत है, संगत से गुण जात। संगत में कम रही उन लोगों के, जितना आप बता रहे हैं उतना तो वो भी नहीं बताते हैं, तो इसलिए उसके संगत का असर हुआ जरूर है, लेकिन सब लोग जानते हैं क्या-क्या हुआ है और किस तरह से आईआईएम, आईआईटी का स्तर भी इन्होंने गिराने का काम किया, वो भी किसी से छुपा नहीं है। तमाम संवैधानिक संस्थाओं को बर्बाद करने का काम किया है। तमाम जो अच्छे स्कूल कॉलेजेस थे उसमें कहीं ना कहीं राजनीतिक घुसपैठ की है और ये अपना गाल बजाने की आदत पड़ गई, उससे कहीं कोई की हमें एतराज़ नहीं है, गाल बजाते रहिए, जनता नंगी निगाहों से देख रही है, आज समय आने पर जवाब देने का भी काम करेगी।
मेरा आखिरी सवाल ले लीजिए, राज्यसभा में क्या फिर जेएमएम और कांग्रेस आपस में लड़ेगी?
नहीं, आपस में क्यों लड़ेगी, मिलजुल करके लड़ेगी।
पिछले बार भी आप लोग लड़ गए थे आपस में, दो कैंडिडेट
नहीं नहीं नहीं, आपस में नहीं, वो तो हम लोग ने तय करके लड़ाई लड़ी थी, उसमें कहीं कोई वो नहीं, उसमें तय हुआ था कि कांग्रेस भी लड़ेगी और झामुमो भी लड़ेगी।
इस बार भी आप दो कैंडिडेट देंगे?
उस पर तो चर्चा चल रही है कि एक देना है कि दो देना है, मुख्यमंत्री जी से चर्चा हुई है। निश्चित रूप से जब हम निष्कर्ष पे पहुंचेंगे तो सबसे पहले आपको बताएंगे।
उम्मीदवार कौन होगा?
उम्मीदवार निश्चित रूप से जो हम लोग यहाँ से एक सिस्टम के तहत नाम जाता है, जब ये तय हो जाएगा कि ये कांग्रेस को सीट मिल गई है तो हम लोग उस पर नामों पर विचार करके नाम भेजने का काम करेंगे। फिर आला कमान का जो निर्णय होगा वो सिर माथे पे होगा, सिर उधारे होगा।
और जो इस बीच जो सरकार पे चल रहा है, प्रतिदिन एक नया छापा, प्रतिदिन एक नया कमेंट बीजेपी के तरफ से, तो इस पे भी कांग्रेस की निगाह है। और
बिल्कुल देखिए, हम लोग जो भी भ्रष्टाचार करेगा निश्चित रूप से जो उसकी जगह है वहाँ जाएगा। ईडी कार्रवाई कर रही है, ईडी को लगातार बताना भी चाहिए किन किन मामलों में इस तरह की कार्रवाई हो रही है। वो क्या रघुवर दास के कार्यकाल के मामले थे, इस कार्यकाल के मामले थे, कौन से मामले हैं। थोड़ा सा और ईडी को स्वतंत्र होने की ज़रूरत है, स्वतंत्र तरीके से काम करे। भ्रष्टाचार जो करेगा उसको पकड़ा जाना है, वो निश्चित है, जो चाहे राज्य सरकार की कार्रवाई में पकड़ा जाए, चाहे केंद्र सरकार की कार्रवाई में पकड़ा जाए, ये देखना होगा कि किस काल में क्या क्या हुआ है, तब उसको राजनीति से जोड़ना चाहिए।
तो बीजेपी आपको, बीजेपी तो आपको दोषी मानती है, बोलिए कांग्रेस के साथ है बस इसीलिए, क्योंकि भ्रष्टाचार की गंगोत्री बहती है कांग्रेस के यहाँ से।
और उसको क्लीन चिट देने का काम भारतीय जनता पार्टी करती है। क्लीन चिट भ्रष्टाचार की गंगोत्री को वो क्लीन चिट भारतीय जनता पार्टी का काम है देना। आपने देखा होगा देश से एक से एक जिन भ्रष्टाचारियों को हमने निकाल के बाहर फेंक दिया, उसको भी वो अपने वॉशिंग मशीन में धो करके बताते हैं कि ये सबसे दुनिया के ईमानदार व्यक्ति है।
मधु कोड़ा को तो आपने धोया वॉशिंग मशीन में अपने,
नहीं नहीं, देखिए मधु कोड़ा को धोया क्या हमने?
आपकी सरकार ने जेल भेजा था उनको भ्रष्टाचार के आरोप में, फिर अब पार्टी में ले लिए।
मधु मधु कोड़ा जी म, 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 मधु कोड़ा जी नेता हैं, मधु कोड़ा जी जनता की आवाज़ हैं और वो बने हुए हैं।
भ्रष्टाचारी
भ्रष्टाचार कहाँ अभी तक साबित हुआ?
इतने दिन जेल गए उन पे उनका चुनाव नहीं लड़ पाएंगे, ये बाध्यता हो गई, तो अब भ्रष्टाचार।
नहीं नहीं, अब, अब नहीं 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 कहा कि चार हजार करोड़ रुपए की बात कही जाती है, चार सौ करोड़ रुपया भी अगर ईडी और सीबीआई ने जब्त किया हो तो बताइए। जब पहला खाका जो अखबार में और जब आप मीडिया में दिख, दिखाते थे कि चार हजार करोड़ रुपया का भ्रष्टाचार हुआ है, तो वो कहाँ गई बातें सारी?
आज ईडी और सीबीआई और सेंट्रल एजेंसियों पे आप आ, उंगली उठाते हैं। बीजेपी कहती है कि राजेश ठाकुर पे भी तो सीबीआई जांच हुआ था, उन पे कोई दाग नहीं मिला तो सीबीआई ने उनको क्लीन चिट दिया। तो ये तो मानेंगे ना कि सीबीआई निष्पक्ष है, ईडी निष्पक्ष है, आज क्यों उंगली उठा रहे हैं?
अरे मैं कहाँ कह रहा हूँ कि निष्पक्ष नहीं है। ये अन्य राज्यों में ये कार्रवाई क्यों नहीं हो रही है? अन्य राज्यों में क्या भ्रष्टाचार नहीं है? क्या सिर्फ jharkhand में भ्रष्टाचार है? क्या भ्रष्टाचार हिमाचल में नहीं है? जहाँ भ्रष्टाचार गुजरात में नहीं है, भ्रष्टाचार मध्य प्रदेश में नहीं है? नहीं है। अगर ये कहते हैं तो अलग बात है। ये ये 2000 जो 14 से 2019 के बीच में क्यों नहीं छापेमारी हुई जब भ्रष्टाचार हो रहा था? तो
तो आपको तो स्वागत करना चाहिए कि कम से कम क्लीन jharkhand हो जाएगा।
तो हमने कब विरोध किया है?
नहीं, सड़क पे उतर रहे हैं जेएमएम के कार्यकर्ता, बीजेपी कार्यालय का घेराव कर रहे हैं, पुतला दहन हो रहा है एजेंसियों का, कह रहे हैं कि क्यों तिलमिलाहट है, अधिकारी फंस रहे हैं, चोर अधिकारी हैं, नेताओं को तो खूब सारा होना चाहिए।
नहीं, उसका उसको उसको जो पॉलिटिकल कनेक्शन दिखाया जाता है और जिस तरह से सांसद और जो भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष उसको पॉलिटिकल कनेक्टेड करते हैं, उस बात से उन लोगों ने विरोध जताया है। वो कोई ईडी और सीबीआई के खिलाफ नहीं, उन्होंने ये कहा कि ये जो ईडीआई पहले, ईडी पहले और सीबीआई पहले बताती है कि उसके यहाँ छापामारी करने जा रहे हैं, और ये लोग जो पहले से अपने ट्विटर और फेसबुक पे डालते हैं, उस चीज़ पे अंकुश लगे। यही तो बता रहे कि अगर ईडी निष्पक्ष है, ईडी सीबीआई काम कर रही है, अपना काम करे, कहाँ किसी को ऐतराज है? कब कहा मुख्यमंत्री जी ने कि ईडी और सीबीआई गलत कर रही है? कभी कहा है तो बताइए।
पहले दिन भी कह दिया गिदड़ भपकी है, हम डरने वाले नहीं।
हाँ, वो ठीक कहा, वो जो वो उन्होंने निशिकांत के ट्वीट पे कहा था, कि गीदड़ भपकी से डरने वाले लोग नहीं हैं, क्योंकि लोग ट्वीट में ज़्यादा बातें लिखते हैं, तो उस पर उन्होंने कहा था, वो समझने का फेर है। और जो जो लोग न्यूज़ कवर करते हैं वो समझते हैं किस तरह से सम, समझना है, तो उस हिसाब से दिखाते हैं, उसमें कहीं कोई दिक्कत की बात नहीं है।
शुक्रिया। ये दार्शनिक अंदाज था मुख्यमंत्री का जो उन्होंने कहा था कि गिदड़ भपकी वाली बात से हम डरेंगे नहीं। मामला भ्रष्टाचार से नहीं था, वो निशिकांत के ट्वीट पे पलटवार था। आप समझते रहिए भ्रष्टाचार कौन, भ्रष्टाचारी कौन, इसको लेकर उत्तेजित मत होइएगा। ईडी का आधिकारिक बयान आने दीजिए, तब तक सूत्रों के हवाले से खबर देखते रहिए। आपकी नज़र में कोई और भ्रष्टाचारी हो सकता है, मेरी नज़र में कोई और, लेकिन अपने अंदर झांक के देखिएगा, तब एक अच्छा समाज का निर्माण होगा। शुक्रिया।
The Followup.in. Like, share, and subscribe. www.thefollowup.in.